जिला कुलू के प्रीडी में अटल विहारी वाजपई परवतारोहन संस्थान के सौजने से उपायुक्त कुलू आशुतोश गर के निरीक्षन और सयुक्त निदेशक के आदेश अनुसार 14 दिवसिय रिवर आफ्टिंग शिविर का आयोजन किया जा रहा है इस रिवर आफ्टिंग प्रशिक्षन शिविर में कुलू जिला के साथ साथ पहारी राज्यों से लगभग 30 युवा प्रशिक्षन ले रहे हैं अटल विहरी वाजपई प्रवतारोहन संस्थान के सौजने से 14 दिवसिय रिवर आफ्टिंग प्रशिक्षन शिविर का आयोजन किया जा रहा है जिसमें वाइट वाटर स्विमिंग, वाइट वाटर, क्याकिंग, वाइट वाटर रिवर आफ्टिंग और रैस्क्यू की सभी गतिविधियों की बारीकी से जानकारी दी जा रही है जिसमें बेसिक स्विमिंग, लाइट स्विमिंग, टेक्नीक, रैस्क्यू संबंदित एवं रिवर आफ्टिंग को चलाने संबंदी एवं इन सब चीज़ों के विश्य में बारीकियों से इनको यहां पर ट्रेनिंग दी जाती है जिसको हिमाचर प्रदेश सरकार द्वारा चल पिरिडी की ओर से यह बेसिक रिवर राफ्टिंग कोर्स 14 दिन का कारेकरम यहां राफ्टिंग सेंटर पिरिडी में चलाया जा रहा है बियास नदी के उपर जिसमें पर देश वर से हमारे देश विदेश से बच्चे आये हुए हैं जिसमें जिला कुलू से तकरीवन 10-12 ल यहां पर हम बेसिंग रिवर राफिंग कोर्स कर रहे हैं जो हमें बहुत ही अच्छे से सिखाया जा रहा है जैसे वाइट वाइट वाटर स्वेमिंग हो गया तो काफी अच्छे से यह सिखा रहे हैं तो काफी कुछ निया सीखने को मिल रहे हैं तो हमें कुछ निया सीखने को सिटी चैनल के लिए कुलो से दिली ठाकुर की रिपोर्ट